तो चलो भाई, एक तीसरा मैच है आज के दिन का, ठीक है, बहुत बढ़िया बढ़िया मैच है। अब एक नया मैच स्टार्ट हो रहा है, नामीबिया वर्सेस जिम्बाब्वे। तो इस मैच में अच्छी बात है कि हम लोग सभी जानते हैं कि जिम्बाब्वे वन साइडेड विन करेगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये कोशिश करेंगे कि टॉस जिम्बाब्वे जिम्बाब्वे जीते और जिम्बाब्वे पहले बॉलिंग करे, ताकि हम लोग वन साइडेड आराम से ग्रैंड लीग जीत सके। तो उसमें करना क्या होगा, ज़्यादा मेहनत की बात नहीं है। जिम्बाब्वे के सारे बॉलर्स उठाने हैं, ये सारे तो खेलेंगे नहीं, इसमें तीन स्पिनर यहीं पे हैं, एक फास्टर ये हो गया तो तीन, ठीक है। तो ये सारे तो खेलेंगे नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा पांच बॉलर खेलेंगे, ठीक है। पांच बॉलर जो भी खेलेंगे वो पांच बॉलर आपकी टीम में होने चाहिए। अभी के लिए मान लेते हैं कि ये छः बॉलर या पांच बॉलर खेलेंगे, ठीक है। मान लो कि ये पांच बॉलर खेलेंगे। <clears throat> तो नामीबिया की टीम में क्या है कि वो इनके फास्ट बॉलर्स को नहीं झेल पाएंगे, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि इनके जितने भी फास्ट बॉलर खेलें वो हमारी टीम में हो, ठीक है। क्योंकि फास्ट बॉलर ही पहला पांच ओवर करेंगे, यानी कि आपके जो भी मतलब पावर प्ले रहेंगे उसमें देखो नामीबिया का क्या है कि नामीबिया के जैसे देखते हैं बैट्समैन आ जाओ, तो नामीबिया के जो भी बैट्समैन हैं वो बिल्कुल विकेट दे के चले जाएंगे, चाहे बॉलिंग में कोई भी आए, ठीक है। वो ज़्यादा मेहनत नहीं कर पाएंगे, किसी कोई भी बॉलर आएगा ये टिकने वाले हैं नहीं, ठीक है। जैसे ये हैं, ये हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो जिम्बाब्वे के मेन जो बैट्समैन हैं दो, वो आप रख लो, ठीक है, जो मोस्टली ओपनिंग करते हैं, ठीक है। तो ये दोनों हमने रख लिया। अब यहाँ से कोई ओपनिंग में आते नहीं, इन लोगों की बैटिंग ऑर्डर नीचे होती है, जो मोस्टली हमने देखा है, ठीक है। तो अब रह गया दो जगह खाली, ठीक है। अब दोनों जगह के लिए हम लोग देखते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में नामीबिया के जो सबसे अच्छे प्लेयर हैं एमस, इन्हें रख लेंगे, ठीक है। और फोचे अगर खेलेंगे तो रख लेना, अच्छे प्लेयर हैं। और जे फ्राइलिंक, ये जे फ्राइलिंक और एरामस यही दो बेस्ट प्लेयर हैं नामीबिया के पास। अगर ये नामीबिया थोड़े से भी संघर्ष करेगी इस टीम के साथ तो सिर्फ यही दोनों के भरोसे, एरामस और फ्राइलिंक।
तो अब देखो, अब कैप्टन वीसी बनाना कितना इजी हो जाएगा अगर जिम्बाब्वे पहले बॉलिंग करेगी तो, ठीक है। बिल्कुल आराम से फ्राइलिंग को देना वॉइस कैप्टन और एक एक करके सबको कैप्टन दे देना लाइन से, चाहे जिम्बाब्वे के बैट्समैन हों, बॉलर हों, और ये इरामोस को भी दे देना, ठीक है। एक एक करके सबको कैप्टन बनाओ और ग्रैंड लीग के दस टीम आपके तैयार हो जाएंगे, आराम से ग्रैंड लीग जीत कर आओगे, ठीक है। <clears throat> और आप दूसरा काम ये भी कर सकते हो कि जे फ्राइलिंग को कैप्टन बना दो और सबको वीसी बना दो, लेकिन उसमें रिस्क ये होगा कि अगर आपका कैप्टन नहीं चला तो आपकी दस टीमें फ्लॉप हो जाएंगी। तो दस टीम से अच्छा है कि हमारी एक टीम फ्लॉप हो। लेकिन जहाँ पे सब लोग एस राजा को कैप्टन बनाएंगे, आप सबको कैप्टन बना सकते हो, ठीक है। सिर्फ एस राजा ही नहीं, आप एक एक करके इन सबको, यहाँ आपको जितने दिख रहे हैं ये सभी कैप्टन वीसी के लिए बिल्कुल हकदार हैं और आपको इन्हें हक देना चाहिए, ठीक है। एक एक करके सबको दे देना। बहुत ही इजी ग्रैंड लीग है ये, इसमें नहीं जीते तो फिर क्या जीते, ठीक है। चलो अब मैच के पहले पंद्रह मिनट पहले मैं आपको टीम देने की कोशिश करूंगा, डिपेंड करता है लाइन आउट पे। अगर सही टाइम पे टॉस अपडेट हो गया तो आपको पंद्रह मिनट पहले ही पाँच छः, कम से कम छः ग्रैंड लीग टीम मैं कोशिश करूंगा देने की। बाकी आपको मैंने सिखा ही दिया है और मैं हमेशा हर वीडियो में बस इसी तरह से टीम बनाता हूं और मोस्टली दस मैच में से सात मैच में ग्रैंड लीग आराम से जीतना है। अब ग्रैंड लीग का मतलब ये नहीं कि आप फर्स्ट रैंक पे आ जाओगे, मतलब प्रॉफिटेबल होना चाहिए। ये नहीं कि उनचास रुपये लगाए उनचास रुपये वापस आ गए। उनचास लगाए तो कम से कम पाँच सौ हज़ार रुपये आने चाहिए, बस इतना ही। चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।